निकालें दूसरा कुरिन्थियों उसका ग्यारहवां अध्याय, और हम पढ़ रहे हैं, ये पौलुस के शब्द हैं, एक से लेके तीसरी आयत तक। मैं चाहूंगा भाई जिसके पास हिंदी की बाइबल है, हाँ भाई हैं, आप जरा जोर से पढ़ दें ब्रदर।
यदि तुम मेरी थोड़ी सी मूर्खता सह लेते तो क्या ही भला होता। हाँ, मेरी सह भी लो, क्योंकि मैं तुम्हारे विषय में खुदाई धुन लगाए रहता हूँ, इसलिए कि मैंने एक ही पुरुष से तुम्हारी बात लगाई है कि तुम्हें पवित्र कुंवारी के समान मसीह को सौंप दूं। परंतु मैं डरता हूं कि जैसे सांप ने अपनी चतुराई से हव्वा को बहकाया, वैसे ही तुम्हारे मन उस सिधाई और पवित्रता से जो मसीह के साथ होनी चाहिए कहीं भ्रष्ट ना किए जाएं।
आमीन। यहां पे एक भेद है जो लिखा हुआ है, जो हम और आप समझें। एक खुदाई धुन में है। अब वो कलीसिया को एक स्त्री के रूप में देख रहा है, मसीह को दूल्हा के रूप में देख रहा है, और कहता है मेरे अंदर एक खुदाई धुन है। इंग्लिश में शब्द है गॉडली जेलसी, मेरे अंदर पाई जा रही है खुदा की कलीसिया के लिए। और इस चक्कर में मैं कभी-कभी जोर से बोल जाता हूं, कभी बोल जाता हूं, कभी-कभी मैं ऐसा सरकास्टिक रिमार्क देता हूं जिसको शायद आपको अच्छा ना लगे, लेकिन मेरी आत्मा समझो, मेरे अंदर तुम्हारे लिए एक धुन है। मैं नहीं चाहता कि तुम बर्बाद हो आए कलीसिया। और इन चीजों को लेके तब पौलुस इस धुन में होके कह रहे हैं कि मैं खुदाई धुन में तुम्हारे पर एक, मेरे अंदर एक जलन है, क्योंकि मैंने तुम्हारी बात एक ही पुरुष से लगाई है। ये लगाना ही इंग्लिश में एस्पाउज्ड यानी एंगेजमेंट कहलाती है। मैंने तुम्हारी एंगेजमेंट एक ही पुरुष से कराई है कि मैं तुम्हें एक निर्मल कुंवारी, चेस्ट वर्जिन की हिंदी बनेगी निर्मल कुंवारी करके मसीह को सौंप सकूं। बात समझ में आ रही है आप? यानी कि जब तुम्हारी एंगेजमेंट हुई तो मेरा एक उद्देश्य यह है कि तुम्हें एक चेस्ट कुंवारी की तरह मसीह को सौंप सकूं। कई यहां पे विश्वासी भाई लोग बैठे हैं, कई नए भी हैं, विश्वास करता हूं मसीही बैकग्राउंड से ही हैं। मैं कहूंगा सोचें।
पौलुस संदेश वाले जानेंगे, पहले युग का दूत है। आमीन। पहले युग का दूत कह रहा है अपनी कलीसिया से, कुरिन्थियों से, मैंने तुम्हारी बात एक ही पुरुष से लगाई है। <laughs> अभी शादी नहीं, मैंने तुम्हारी बात एक पुरुष से। ये कौन सी कलीसिया है जिसका कि प्रभु के नाम से बपतिस्मा हो चुका है? ध्यान से सुनिएगा, जिन्होंने प्रभु यीशु मसीह के नाम का बपतिस्मा लिया। मैं यहां पे एक बड़ी बात बोलूंगा आज, क्योंकि यहां अब संदेश के कई एस्पेक्ट जुड़ेंगे। पानी का बपतिस्मा केवल बात लगाना है। तब आप पढ़िए संदेश अदृश्य मिलाप, और वहां नबी ने कहा तुम्हारा नया जन्म तुम्हारी नई शादी है। तो पवित्र आत्मा का जब बपतिस्मा मिले वो शादी गिनी जाती है। बात समझ में आ रही है? पानी का बपतिस्मा शुरुआत है। मन फिराओ अपने अपने गुनाहों की माफी के लिए प्रभु यीशु मसीह के नाम से बपतिस्मा ले, तब तुम पवित्र आत्मा का दान पाओगे। आमीन। तो प्रभु यीशु मसीह के नाम से बपतिस्मा दिलवाना और लेना शादी नहीं है, ये एक बात लगाना है। और पौलुस कह रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा, एक तस्वीर सात युगों की ही मिलके बनती है, एक तस्वीर एक व्यक्ति विशेष की होके मिलती है। मैंने खूब खोजा। संदेश का नाम है मेमने का ब्याह, शायद हिंदी में भी ट्रांसलेटेड है, इंग्लिश में तो है ही है, आपने पढ़ा होगा। नबी ने कहा हर सच्ची शादी में कुछ सीढ़ियां हैं। सबसे पहली सीढ़ी यह है कि लड़का और लड़की फैसला करते हैं कि वो एक दूसरे को प्यार करते हैं और एक दूसरे के साथ अब वो शादी करेंगे। फिर फैसले के बाद आती है एंगेजमेंट, जिस एंगेजमेंट में उसके बाद वो वायदे करते हैं एक दूसरे के साथ, जो हम अभी हम भी करवाएंगे मंच पे।
फिर वो एंगेजमेंट का वायदा जब होता है तो नबी ने जोड़ा मसीह और कलीसिया और हमारी तस्वीर से इस रूप में कि ऐसा ही हमारे साथ भी है कि अगर आप मेरे होंगे और मुझे लेंगे तो मैं वायदा करता हूं, मैं वा-, मतलब ये दुल्हन के सदस्यों के लिए है कि मैं वायदा करता हूं, मैं वायदा करती हूं कि मैं दुआ में बना रहूंगा, मैं उपवास रखूंगा, मैं आपके वचन को पढ़ूंगा, मैं आपके राहों पे चलूंगा, जो आप समझाएं मैं वो करूंगा। ये वायदे पहले करने पड़ते हैं। आप समझ मारिए आपके? और ये वायदे भी वही करेगा जिसने पहले फैसला लिया। या तो मसीह के साथ चलने का फैसला मत लो। मसीह के साथ चलना पड़ेगा तो क्या ब्रदर ये भी छोड़ना पड़ेगा? लड़की कहे तो मुझे अपने बाप का घर छोड़ना पड़ेगा क्या शादी के बाद? क्या मुझे अपने पुराने दोस्त, पुरानी सहेलियां छोड़नी पड़ेंगी? ये तो मैंने नहीं सोचा था। हम तो ऐसी शादी चाह रहे थे कि शादी भी और मैं घर में ही रहूं। तो प्यारे भाई, आज तक ऐसी शादी तो हुई नहीं। शादी के बाद एक अगला चरण है विदाई। समझ मारी आपके? और विदाई एक अभिन्न अंग है शादी का, जिसमें लड़की फिर अपने बाप के घर को छोड़ती है ताकि अपने पति के साथ जाए। समझ मारी आपके? और अपने पति के साथ रहे। रिबका की विदाई हुई और उसने कहा मैं अभी जाऊंगी। हरा वचन पढ़े। और दूल्हा भी ऐसा जिसने एक जगह तैयार करी। दूल्हा सड़क छाप नहीं है, दूल्हे ने एक जगह तैयार करी कि जब लड़की विदा होके आएगी तो मैं उसे रखूंगा कहां। प्रभु यीशु मसीह की जब हमसे शादी हुई तो उन्होंने एक शब्द बोले, मैं जाता हूं तुम्हारे लिए एक जगह तैयार करने और मैं फिर आऊंगा कि जहां मैं हूं वहां तुम भी हो। अब यह तो सही तस्वीर है हमारी है। यानी कि शादी से पहले, मेरे पास टाइम नहीं, मैं उस विचार को रखता। एक नबी ने, एक बहुत ही बेचारे गरीब भाई बहन थे, उनकी शादी करी और एक अमीर की तो खैर करी करी। उन्होंने कहा लेकिन देखो उनमें जेन्युइन प्यार था। उन सवालों में एक बात समझ में आई नबी ने शादी करने से पहले लड़का, लड़के से यह सवाल पूछा, और मैंने भी वहां से सीखा कि मैं भी अब से पूछूंगा। खैर मेरे पास बैकग्राउंड है लोगों की, तो मैं इसलिए कई बार नहीं पूछता, लेकिन यह पूछना जरूरी है सवाल। नबी ने पूछा, तुम क्या उसे प्यार करते हो? उन्होंने कहा बहुत प्यार करता हूं। उन्होंने कहा शादी के बाद कहां लेके जाओगे? अगला सवाल यह था, शादी के बाद तुम्हारे पास जगह ना हो ले जाने की, तो फिर शादी कर क्यों रहे हो? आई समझ में आपके? वचन के अनुसार जब शादी होती है तो हम इफिसियों 5 से पढ़ते हैं, हर पति जैसे मसीह अपनी कलीसिया का पालन पोषण करते हैं, तो हर पति का ये उत्तरदायित्व है कि वो अपनी पत्नी और मैं कहूंगा परिवार का पालन पोषण देखे। पति पत्नी पति का पालन पोषण देखे। ये तो फिर तस्वीर उल्टी है, समझ मारी है? ये तो फिर तस्वीर एक बाबुली तस्वीर भी है जिसमें एक स्त्री के गोद में कहने के लिए तो वो बच्चा है, लेकिन वो है उसका पति, जिससे हम सख्त नफरत करते हैं। वैसे अहाब इजाबेल की गोद में ऐसा ही एक बेबी था। अहाब एक बेबी था जो इजाबेल की गोद में पलता था, और जो इजाबेल कहती थी अहाब वो किया करते थे। और ऐसे बेबी के कारण इज़राइल का क्या अंजाम हुआ आप जानते हैं। इसलिए यह बहुत इंपॉर्टेंट है कि लड़का काम करे, लड़का कुछ पैसे कमाए, लड़के का हाथ यूं हो यूं ना हो, लड़का इंडिपेंडेंट हो, लड़का बच्चा ना हो। शादी होने के बाद भी वो बेबी बना रहे। पापा बताओ, मम्मी बताओ, समझ मारी है? मम्मी क्या बोल, मम्मी बोलिए मैं क्या करूं? जैसे छोटा बच्चा कहता है मम्मी मुझे टॉयलेट जाना है, ऐसे कहते थे बचपन में। एक दिन आया हमारी मम्मी ने घुड़का, अब भी क्या पूछने की जरूरत है, अब तो बड़े हो गए हो, जाओ। तो वहां से अकल खुली कि हाँ भाई सही बात है, ये भी क्या पूछने की चीज है। तो ऐसे ही जब उम्र बढ़ती है, मैच्योरिटी आती है, इंडिपेंडेंट फैसला लेने की और आगे बढ़ने की और सही मार्ग पे चलने की एक फितरत है जो होना चाहिए। समझ मारिए आपके? ध्यान सुनिए और समझने की कोशिश करिएगा।
लेकिन वो बेबी नहीं है अब। संडे को शादी हो गई, शादी के बाद भी पापा उठाते हैं, बेटा संडे है, तैयार नहीं हुए। वो शादी से पहले भी करते थे, बेटा दस बजे की मीटिंग है, नौ बजे निकलेंगे, कब तक पहुंचेंगे, तो तैयार हो जाओ, आठ बज गए हैं। बचपन से उस उम्र तक ही आदत थी, अपनी अलार्म क्लॉक लगाई नहीं, कोई उठाए तब हम उठेंगे। वही आदत शादी के बाद भी। अब उठाने का काम उनका दोहरा हो गया, उन्हें भी उठाओ, उनकी बीबी को भी उठाओ। क्या ही समझ में? हो सकता है मेरे कटाक्ष कुछ लोगों को अच्छे ना लगे, लेकिन मैं खुदाई धुन में कुछ बोल रहा हूं, क्योंकि इन जड़ों से एक ऐसा खजूर का पेड़ उगता है जिसे मैं देख चुका हूं, और उसका क्या अंजाम होता है मैं यहां मंच से रखना नहीं चाहूंगा। समझ में आ रही है आपके? तो मैं सोचता हूं कि ब्रदर अंकित इस बात को समझते होंगे कि वो एक बेबी नहीं है, वो एक बालक नहीं, वो एक वयस्क पुरुष हैं जो आज एक कदम उठाने जा रहे हैं शादी का। ये सारे कंसिडरेशंस शादी से पहले सोच में हो जाना चाहिए।